इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स, आप realme के मोबाइल फ़ोन में wi-fi data usage कैसे देख सकते हैं। मतलब दोस्तों, आप अपने वाईफाई से कितना डेटा को यूज़ किए हैं किसी के मोबाइल फ़ोन के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करके, वो चीज़ें आप कैसे देखेंगे, चलिए मैं आपको दिखा दूँ। इसके लिए आपको realme mobile phone के सेटिंग में जाना है। इसमें सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा SIM card and mobile data का, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपको नीचे आना है, नीचे आने पर डेटा यूसेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इसमें आपका सिम कार्ड देखने को मिल जाएगा, सिम वन है। अगर आप सिम टू का देखना चाहते हैं तो साइड आएंगे तो सिम टू का भी देखने को मिल जाएगा। जिस भी सिम कार्ड का देखना है उसको सेलेक्ट रखना है। सेलेक्ट रखेंगे तो नीचे यहाँ ऑप्शन मिलेगा wi-fi data usage का, इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये देखने को मिल जाएगा कि दोस्तों आपने जो है अपने इस सिम कार्ड से अपने मोबाइल फ़ोन के वाईफाई को किसी के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करके कितना डेटा का यूज किया है। जैसे मैंने एक जनवरी से आज तक छः पॉइंट नौ जी बी यूज किया है अपने वाईफाई से किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन के हॉटस्पॉट से कनेक्ट करके, तो ये यहाँ पर शो कर रहा है। अब नीचे आएंगे तो ये देखने को मिल जाएगा कि आपके किस किस ऐप ने कितने डेटा को यूज किया था जब आपका वाईफाई किसी मोबाइल फ़ोन के हॉटस्पॉट से कनेक्ट था। तो जैसे मेरा इन शेयर ने चार पॉइंट आठ जी बी यूज किया, हॉटस्टार ने आठ सौ पंचानवे, यूट्यूब ने छः सौ सत्ताईस। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है wi-fi data usage आप देख सकते हैं। और नीचे आएंगे तो यहाँ सिस्टम ऐप एंड सर्विस, मतलब आपके मोबाइल के जो पर्सनल ऐप होते हैं उस ऐप ने वाईफाई से कितना डेटा यूज किया वो भी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है wi-fi data usage आप देख सकते हैं realme के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया, आया है लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।